नमस्कार मैं अनुष्का विहारी नियूज में आपका स्वागत है आज शाम तक की खबर को जानने से पहले एक नज़र डालते हैं अब तक की सुड़के पड़ बंचाय चुनाव के लिए सभी जिलों में पहुँच गई EVM अकस्त के दूसरे सब्ता में खुल जाएंगे पहली से दसवी तक के स्कूल बूमी विवात से जुड़े नियमों में हो सकते हैं बतला अगले पास दिनों तक कंजोर रहने वाला है मानसून अठारा सो डाकियों को मिल रहे हैं नए स्मार्टफोल तो आईए अब जानते हैं खबरे विस्तार से बिहार पंचाय चुनाओ के लिए सबी जिलों में पहुँच गई EVM बिहार में त्रेसरे पंचाय चुनाओ के लिए सबी जिलों में EVM पहुँच गई है बता दे कि सबी जिलों के DM को यह काम दिया गया था कि वे तैक यूहे विविन राज्यों से जाकर EVM को कलट करें ऐसे में यह काम को पूरा कर लिया गया है आपको बताते चले कि पहली बार बिहार में पंचाय चुराओं में EVM मसीन का इस्तिमाल होगा इस बार 2,09,000 EVM का इस्तिमाल होने जा रहा है हलांकि EVM की जड़िये केवल 4 पदो मुखिया वाट सदा से पंचाय समीती या सदा से और जिला परिश्वत के लिए वोटिंग की जानी है बाके के बचे दो पद पंच और सरपंच के लिए वोटिंग बैनिट पेपर के मादियम से होगी इस क्रम में शेकपूरा जिले को टमिलनाडू से EVM मंगाने में खासी परिशानी हुई बताते चले कि अगले 24 गंटे के अंदर जो मशीन रास्ते में है वो भी पहुँच जाने वाली है फिलाल पहुच गए EVM को गुदाम में रखा गया है जिसकी फर्स्ट लेवल चेकिंग की जाएगी बहुमी विवाद से जुरे नियमों में हो सकते हैं बदलाव राज में अकसर भुमी विवाद के कई माम ले आते रहते हैं और कोट तक पहुचने पर वर्सो तक अठके रहते हैं ऐसे में बिहार सरकार विवादू का निप्टाड़ा कम करने के लिए संपत्ति से जुरे नियमों में बदलाव करने की सोच रही है वियार सरकार के राजस्व एवं भुमी सुधार विवाग मंतरी राम सुरत राय के मुदाबिक इसके लिए सहमती नियम बनाने पर विचार चल रहा है जिससे कि किसी पुष्टैनी जमीन को कई भाईयों के बीच एक फॉर्मेट के तहद बाटा जाएगा बड़वारे पर परिवार के बहुमत वाली सदस्यों की सहमती बन गई तो इसके बाद एक सहमती पत्र पर साइन करना होगा जिसमें पंचायत के मुखिया, मुखिया चुनाव की निकरतम प्रतिद्वन्दी, वाड सदस्य चकबंदी और राजस्व विवाग के अधिकारी भी अपने हश्ताप्चर करेंगे इसके बाद उसे कानूनी मानिता मिल जाएगी और परिवार के अल्पमत वाले सदस्यों को भी इस सहमती पत्र को मानना जरूरी होगा इस पर जल्द फैसला लिया जा सकता है शनिवार को 350 एंबुलेंस और 50 नए CNG बसों का होगा उदगाटन बिहार में 24 जुलाई यानि की शनिवार को 17350 एंबुलेंस का शुबारम किया जाएगा इसके साथ ही पत्ना नगर बस सेवा के विवेन मार्गो पर 50 CNG बसों का भी परिचालन शुरू किया जाएगा मुखे मंत्री नितिश कुमार इन वाहनों को हरी जन्बी दिखाते हुए रवाना करने वाले है बताते चले कि नई एंबुलेंस को मुखे मंत्री ग्राम परिवान योजना की तहाज शुरू किया जाएगा दूसरी तरफ CNG बसों का परिचालन बिहार राजिपत परिवहन निगम की द्वारा किया जाएगा जो कि पटना के कई मार्गो पर चलेंगे ये सभी नई बसे अत्यदुनिक सुविधाओं से लैस है राजानी पटना में CNG बसों को बढ़ावा दिया जा रहा है क्योंकि ये प्रदूशन को कम करती है इसके तहट मार्च 2022 तक पटना के सभी सरकारी डीजल बसों को CNG में कनवर्ट किये जाने का लक्ष रखा गया है राज में बहतर स्वास्ते व्यवस्ता वाले 34 स्वास्ते केंद्रों को मिलेगा इनाम कोरोनकाल में कई सरकारी स्वास्ते केंद्र अपने बहतर सुविधाओं की वजह से मरीजों का इलाज सही तरेके से कर पाए है ऐसे में बिहार के 11 जिलों के 34 स्वास्ते केंद्रों को चिनित किया गया है जहां इलाज विवस्ता में बहतर काम हुए है इन अस्पतालों को काया कल्प योजना की तहत बिहार सरकार इनाम देने वाली है साथ ही वहां के कर्मचारियों को भी पुरस्कृत किया जाएगा इसके लिए एक करोर 33 लाक रुपे खर्च कर 34 जिला अस्पतालों को इनाम की राश्य मिलेगी इनमें पहले इस्तान पर बेगुसराई सदर अस्पताल को सबसे अधिक 50 लाक रुपे पुरस्कार के तौर पर मिलेंगे तो दूसरे नमबर बर भागलपूर को 29 लाक रुपे औ और बाका को 13 लाक रुपे प्रदान किये जाएंगे इस बाबत स्वासमंत्री ने बताया है कि पुरसकार में मिली 25 प्रतिशत की रासी को कमचारियों को नकत की तौर पर मिलेंगे बाखी के बचे 75 प्रतिशत रासी से अस्पताल की सुविधाओं और गुनवत्ता को बढ़ किया है कि मुख्यमंत्री के आदेश के तुरंद बाद ही क्रिशी विभाग ने किसानों कुवे नुकसान का आकलन करके छतिपूर्ती राशी देने भी शुरू कर दी है आपदा प्रवंदन ने इसके लिए 100 करोर रुपे क्रिशी विभाग को दिये है इसके साथ ही उन्हों इस दिनों तक कमजोर रहने वाला है मांसून राज में मही महीने में रिकॉर्ड बारिस के बाद जुलाई में सूखा रह गया है जेट में गर्मी के बजाए जून महीने में रिकॉर्ड 401 मिलिमीटर बारिस हुई जबकि आशाड में जुलाई महीने के दौरान अभी तक प्रफ लाइन भी नहीं गुजर रही है इसलिए अच्छी बारिस होने के आसार नहीं बन रहा है हलांके इस्तानिय गर्मी और नमी की वज़ा से कई जिलों में हलकी से मध्यम बारिश हो सकती है बिहार लेबल प्रतियोगी परिक्षाओं को लेने की मिल गई जाज़त है राजसरकारनी कोविट गाइडलाइन्स में संसोधन करते हुए बिहार परिक्षा आयोग वबोड को विवन प्रतियोगी परिक्षाओं को आयुजित करने के इजाज़त देती है इसके तहत ग्रे विवाग ने नियम में चूट दी है जिसकी मुताबिक अब राजिय आयोग, परसद, बोर्ड एवं संतुले संसान नियुक्ती की साथ ही वेवन पार्टि क्रमों में प्रवेश और चैन परिक्षाय आयुजित कर सकेंगे हालांकि इस दोरान सुरक्षा मालकों का पालन करना आने बार रहेगा, हालांकि अभी विश्विद्यालेओं और प्लस टू इसकूलों को परिक्षा लेने की इजाज़त नहीं दी गई है, इन संसाओं को लेकर अनलॉक फोर्ड खत्म होने की बाद ही कुछ विचार हो सकता है, फिलाल यहां अभी केवल 50 फेसदी चमता की साथ पढ़ाई हो रही है, अगस्त की दूसरे सब्ता में खुल जाएंगे पहली से दसवी तक के स्कूल, इसकूलों को खुलने का इंतजार करने वाले पैरेंट्स और स्टूडेंट्स दोनों के लिए खुश खबरी है, बियार क सबी सरकारी और प्राइवेट स्कूलों को पहली से दसवी तक के बच्चों के लिए अगस्त में खोल दिया जाएगा, शुक्षा मंतरी विजय कुमार चौधरी ने ICMR की रिपोर्ट का हवाला देते हुए बताया कि बच्चों पर कम खत्रा और बड़ों को वैक्सिन दी जा होने का फैसला लिया जाएगा, बदा दे कि 23 साल 2020 से ही बच्चों की परहाई कोरोना महामारी की भेड चरी हुई है, अमूमन यही हाल इस साल भी रहा है, ऐसे में बच्चों की परहाई को लिकर सरकार गंभीर है, बिहार बीजेपी ने चिराग पासवान को दिया जटका, ख प्रिंस राज से ज्यादा बढ़ रही है, इस करम में बेते दिन भासवा प्रदिश अजयक्ष संजेज आसवाल ने किंद्रे मंतरी पशुपती पारस के आवास पर आयूजित, पूर्व सांसद रामचंद्र पासवान के शधाजली कारकरम में शिरकत किया, वहाँ वे चिर जन गन्ना कराने की मांग में राज़त को मिला कुश्वाहा का साथ, जन गन्ना को विवे ने जाती के आधार पर कराये जाने की मांग को लेकर अब तक लालू की पार्टी आरजेटी मुखर हो रही है, इस बीच उन्हें जैदियों के रास्टे संसद्य बोर्ट की उपेंदर कुश्वाहा का समर्थन मिल गया है, कुश्वाहा ने जाती सुर अलापने शुरू कर दिये हैं, उन्होंने कहा कि जन गन्ना करने में जाती का भी कॉलम होना चाहिए, किसी भी योजना को बनाने का आधार जन संक्या ही है, इसलिए जाती के तौर पर जन गन्ना क पैसा निकालने या फिर पैसा जमा करने के लिए खाता धारकों को डाग घर जाने की जरूरत नहीं होगी बस अंगूटे की निशान से खाता धारकों को पैसा मिल जाएगा डाक विवाग के अधिकारियों के मताबिक लॉक्डाउन में डाकियों ने बुजर्ग और बेसाहरों को घर गर जाकर पैसा पहुँचाया है लॉक्डाउन के बाद चार लाग से अधिक चुठिया पहुचाई जारी है बता दे कि पोस्टमेन मुबाइल एप में डिजिटल सिंगनेचर भी कर सकेंगे इससे खाता धारकों के साथ धुका धरी की समस्या को खत्मे किया जा सकेगा यहीं नहीं खाता धारकों का पैसा कोई दूसरा नहीं निकाल सकेगा जून में करीब 3 लाख लोगों ने आयुश्मान योजना का उठाया लाव बिहार में आयुश्मान भारत योजना की तहत लाखों गरीबों का इलाज चलड़ा है इस बात की जानकारी देते हुए स्वास्त मंतरी मंगल पांडे ने कहा कि राज में ये योजना गरीबों के लिए वर्दान साबित हो रही है बताते चले कि केंदर सरकार की स्वास्त योजना आयुश्मान भारत की तहत वंचित एवं गरीब परिवार के लोगों को 5 लाख रुपए तक की निशुलक इलाज की सुविधा दी जाती है योजना की तहत बिहार में जून 2020 तक 2,183,143 लोगों को निशुलक इलाज मिल चुका है वहीं ऐसे लोगों के इलाज पर 272,219,000 रुपए की धन राशी को खर्च किया गया है योजना की तहत बिहार में कुल 912 अस्पटालों को लिस्टेट कیا गया है जिसमें 572 सरकारी अस्पटाल, 313 निजी अस्पटाल एबं 38 भारत सरकार के अस्पटालों में योजना की तहत मरीजों का इलाज हो रहा है दुनिया भर में इस सप्ता मनाय जा रहा है वर्ल्ड मास्क सप्ता कोरोना महामारी में मास्क हमारी जीवन का हम हिसा बन चुका है क्योंकि WHO की रिपोर्ट में भी माना गया है कि मास्क संक्रमन से बसने का सबसे सुरक्षित और कारगर उपाय है WHO की साथ ही कई देश की सरकारों ने मास्क को अनिवार कर दिया है इस बीच इसकी उपियोगिता को लेकर विश्व स्वास्त संगठन ने इस सप्ता को विश्व मास्क सप्ता की रूप में मनाने की घोशना की है इसके लिए सोसल मीडिया पर एक पोश्टर भी जारी किया गया है जिसमें मास्क की उपियोगिता प्रकार और रख रखाव के बारे में बता गया है इसके अलावे बच्चों को भी मास्क पहनने की जरूरत बताई है साथ ही हर बार मास्क को उतारने के बाद अच्छी तरह से साफ करने की भी जरूरत बताई गई है आरजेडी सांसद मनोजा ने मांसुन सत्र में सरकार को जम कर धोया राजसभा में चल रहे मांसुन सत्र में आरजेडी से सांसद मनोजा ने आम आदमी के आवाज उठाई उनकी बातों को इस दोरान पक्ष और विपक्ष दोनों का समर्थन देखने को मिला उन्होंने कहा कि मरने वालों के आकरों की बात नहीं करनी है क्योंकि कुरोना महामारी में कई ऐसे लोग भी थे जिन्होंने सरकों पर अपनी जान गबाई है और उनका कोई आकरा नहीं है कई लाशे गंगा में तेरती वे देखने को मिली, उन्होंने कहा कि यह किसी एक सरकार का फेलियर नहीं है, सिर्फ केंदर का फेलियर नहीं है, यह 1947 से लेकर अब तक की सबी सरकारों का फेलियर है, हम कभी नहीं जानते थे कि अस्पताल और आकसिजन का क्या कनेक्शन होता है, लेकिन वह सब इस कोरोना काल में दिग गया, इस दौरान उन्होंने कहा कि राशन वैक्सीन कुछ भी मुफ्त नहीं है, यह सब जनता का अधिकार है क्योंकि वे टैक्स पे करते हैं, रिशब बंद की टीम इंडिया में हुई दोबारा बापसी, टीम इंडिया के स्टार किल विकेट कीपर बलेबाज रिशब पंत कोरोना संक्रमित हो गया थे, लेकिन अब खबर यह आ रही है कि रिशब पंत पूरी तरह से ठीक होकर टीम से जुर गया है, गौर तलब है कि 8 जुलाई को रिशब पंत डेल्टा वैरियन का शिकार हो गया थे, जसके बाद उन्हें ए अधिकारिक ट्विटर हैंडल पर रिशब पंत की तस्वीर को शियर किया है और कैप्सन में उन्हें लिखा है कि हलो रिशब पंत आपको वापस पाकर खुशी हो रही है, तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार बिहार में अगस्त महीने में क्लास पहली से दसवी तक के स्कुलों को खोलने का फैसला सही है या नहीं, आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्षन में कमेंट करके ज़रू बताएं और बिहार से ज़ड़े खबरों से अबडेटे रहने के लिए ज़ड़े रहें, बिहारी न मस्काव